तो मेरा ऐसा अनुमान है कि जिस किसी को इसमें कुछ करने की इच्छा है, ऐसे एक सामूहिक आवश्यकता से, गरज से हमारे यहाँ ये सब फोक में जो छः और आठ मात्रा के ताल है या सात मात्रा के हैं, उनके दुगने मात्रा के ताल बनते हैं। तो इसका बनता है एक ताल। धिन धिन धात्रकतूना कत्तिन धात्रकधीना one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. बजाते रहो। इसको हमारे संगीत के परिभाषा में कहते हैं खाली भरी। जो बेस साउंड्स है ना, भर के जो आते हैं उनको कहते हैं भरी। और जहाँ पर तिन तिन तक तिरकिट, जहाँ पर बेस नहीं है, जैसे धिन धिन धात्र कतूना कत्तिन धात्र कधीना। पर मज़ेदार देखिए, अब तबले पर किसी दिन और मैं लेक्चर करूँगा तो तबले की बारीकियाँ बताऊँगा, पर अभी इतना बोलता हूँ कि अत्यंत संपन्न परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट है कि दोनों की अलग अलग आवाज़ें और वो दोनों की मिलकर संयुक्त ध्वनि जो निकलते हैं उससे एक पूरी भा, भाषा होती है। धगन धिन्न धा धा घिन नग धिन धिना गिन धग धग तिरक तिना गिन तागन तिन्न ता ता के के नग तिन तिना गिन तागे तिट तागे तिरक तिना गिन। तो फर्स्ट एंड सेकंड हाफ मतलब धगन धिन्न धा धा घिन नग धिन धिना गिन, ये सब भरी के ध्वनि है। और तगन तिन्न ता ता के के नग तिन तिना गिन तागे तिट तागे तिरक तिना गिन, ये खाली की आवाज़ है। पर मज़े की बात यह है, ये म्यूजिशियंस भी बहुत कम गौर कर पाते हैं इस बात को कि धिन धिन धात्रक धीना तिन तिन धात्रक तीना, ऐसे नहीं है, उसका एक झूला बनता है। क्योंकि धिन धिन धात्रक तूना तिन धात्रक धीना धिन धिन धात्रक, तो बीच में खाली के साउंड आते हैं, शुरू में और एंड में भरी के साउंड्स हैं। तो इससे ऐसे लगता है एक झूला बनता है, एक वर्तुलाकार झूला बनता है।